नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में जिसमें हम राजस्थान के कृषि बजट के बारे में जानकारी देंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। कृषि बजट में सीएम गहलोत की घोषणा, पाँच लाख नए कृषकों को दिए जाएँगे ऋण। आज बजट के बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कृषि बजट पेश किया। सीएम गहलोत ने अपने पिछले साल के बजट भाषण में अलग से कृषि बजट पेश करने की घोषणा की थी। कृषि बजट को लेकर मुख्यमंत्री गहलोत ने कहा कि ब्याज मुक्त फसली ऋण में आगामी वर्ष बीस हज़ार करोड़ का प्रावधान। पाँच लाख नए कृषकों को ऋण दिए जाएँगे। जल संरक्षण के लिए 800 करोड़ की राशि का प्रावधान। विभिन्न जिलों में 100 वाटर हार्वेस्टिंग व एनिकट का निर्माण किया जाएगा। पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना में तेरह ज़िले लाभान्वित होंगे। 220 करोड़ की लागत से मिनी फ़ूड पार्क का निर्माण होगा। ऊँट संरक्षण के लिए 10 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया। 50 पंचायतों में गौशाला एनजीओ के ज़रिए संचालित की जाएँगी। किसानों को दिन में सिंचाई के लिए बिजली दिए जाने की घोषणा। कृषि बजट को लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किसानों को दिन में सिंचाई के लिए बिजली दिए जाने की घोषणा है। राजस्थान फ़ूड प्रोसेसिंग मिशन में उपज आधारित इकाइयाँ लगेंगी, इन यूनिट्स को अधिकतम एक करोड़ तक का अनुदान दिया जाएगा। एक लाख किसानों को सोलर पंप के लिए साठ प्रतिशत अनुदान मिलेगा। वर्ग के कृषकों को पैंतालीस हज़ार का अतिरिक्त अनुदान दिया जाएगा। दो दशमलव चार आठ लाख कृषि कनेक्शन पिछले तीन वर्ष में दिए गए। 31 दिसंबर 2012 से अब तक की पेंडेंसी को खत्म किया जाएगा। 22 फरवरी तक बकाया कनेक्शनों को अगले दो वर्ष में जारी किया जाएगा। दो वर्ष में पचास हज़ार किसानों को बीज उपलब्ध कराए जाएँगे। कृषि बजट को लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि लघु व सीमांत किसानों को निःशुल्क बीज उपलब्ध कराए जाएँगे। दो वर्ष में पचास हज़ार किसानों को बीज उपलब्ध कराए जाएँगे। बारह लाख लघु व सीमांत किसानों को बीज किट दी जाएँगी। मिलेट प्रमोशन मिशन के तहत 100 करोड़ रुपए की राशि जोधपुर कृषि विश्वविद्यालय में पाँच करोड़ लागत से सेंटर खुलेगा। राजस्थान संरक्षित खेती मिशन में पच्चीस हज़ार किसानों को लाभ मिलेगा। ग्रीन हाउस निर्माण के लिए 400 करोड़ का फंड दिया जाएगा। सौर ऊर्जा आधारित सिंचाई परियोजनाओं पर विशेष ध्यान रहेगा। माही परियोजनाओं की नई वितरिकाओं पर पाँच करोड़ खर्च होंगे। ग्रीन हाउस खेती के लिए 400 करोड़ की घोषणा। इंदिरा गांधी नहर की सभी पुरानी मोटरों की क्षमता विकसित होगी। पूर्वी राजस्थान नहर निगम के गठन की घोषणा की है। सौ वाटर हार्वेस्टिंग एनिकेट के काम होंगे। बांसवाड़ा में बांधों का जीर्णोद्धार करवाया जाएगा। पीपलखूंट हाई कैनाल परियोजना का चरण शुरू होगा। 31 दिसंबर 12 से विद्युत कनेक्शन की 9 वर्ष से अधिक की पेंडेंसी को लगभग तीन लाख अड़तीस हज़ार विद्युत कनेक्शन आवेदन एक साथ खत्म करने के लिए। आगामी 22 फरवरी से तक के सभी आवेदन विद्युत कनेक्शनों को दो साल में जारी किया जाएगा।
अनार, संतरे, टमाटर और आंवला के लिए प्रोसेसिंग यूनिट होगी शुरू। अनार के लिए बाड़मेर व जालौर, संतरे के लिए झालावाड़ व भीलवाड़ा, टमाटर आंवले के लिए जयपुर, अलवर व धौलपुर करौली में प्रोसेसिंग यूनिट शुरू की जाएँगी। इसमें 50 फ़ीसदी तक अनुदान दिया जाना प्रस्तावित है। आगामी तीन साल में एक लाख किसानों को 60 प्रतिशत अनुदान मिलेगा, जिसमें 500 करोड़ खर्च होंगे। 50 करोड़ का अनुदान किसानों को मधुमक्खी पालन के लिए मिलेगा। एक हज़ार ड्रोन उपलब्ध कराए जाएँगे, जिसमें चालीस हज़ार करोड़ रुपए का खर्च प्रस्तावित। किसानों को ड्रोन तकनीक के इस्तेमाल के लिए तैयार किया जाएगा। किसानों को महँगे यंत्र मुहैया कराने की दृष्टि से जीएसएस और एफपीओ के ज़रिए 1500 कस्टम हायर सेंटर स्थापित करने की घोषणा। 400 करोड़ रुपए की राशि से अगले दो सालों में किसानों को 150 करोड़ का अनुदान दिया जाएगा। एफपीओ को 1000 ड्रोन टिड्डियों के लिए दिए जाएँगे। समस्त बकाया बिजली कनेक्शन दिए जाएँगे। साठ हज़ार किसानों को कृषि यंत्रों पर अनुदान मिलेगा। एक लाख किसानों को सोलर पंप के लिए 500 करोड़ का अनुदान मिलेगा। राजस्थान भूमि उर्वरकता मिशन शुरू होगा। इसमें पंद्रह हज़ार किसानों को लाभान्वित करने के लिए 100 करोड़ की लागत से दो साल में फल बगीचे विकसित करने के लिए किसानों को अनुदान दिया जाएगा। तीन लाख पशुपालकों को हरा चारा के बीज मिनिकिट उपलब्ध कराए जाएँगे। औषधीय पौधों की बढ़ोतरी को विकसित किया जाएगा। मसाला फ़सलों का तीन हज़ार हेक्टेयर क्षेत्र में विकास करवाया जाएगा। सात हज़ार किसानों को कृषि संयंत्रों पर 150 करोड़ का अनुदान मिलेगा। कृषि संयंत्र खरीदने के लिए हर साल पाँच हज़ार रुपये दिए जाएँगे। मुख्यमंत्री जैविक खेती मिशन शुरू होगा। राजस्थान ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग मिशन शुरू होगा। संभाग मुख्यालयों पर माइक्रो इरिगेशन का सेंटर ऑफ़ एक्सीलेंस बनेगा। मुख्यमंत्री कृषक योजना 2000 करोड़ से 5000 करोड़ की होगी। एम एस स्वामीनाथन के कथन के साथ शुरुआत की। तो दोस्तों, आपको कैसा लगा राजस्थान का बजट? कृपया कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो को देखने के लिए सभी का धन्यवाद। जय हिंद।